Hello everyone, welcome back to our YouTube channel civil engineering MCQ. जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि UPPCL JE का जो है कट ऑफ एनालिसिस करेंगे। सो मैंने सारा डाटा यहाँ पे कलेक्ट कर लिया है एंड एनालिसिस करने जा रहा हूँ। देखिए डाटा जो मैंने कलेक्ट किया है उसके बाद जो एनालिसिस है वो हंड्रेड परसेंट तो हो नहीं पाया है, लेकिन मैं आपको नियर अबाउट बता दूंगा कि कितना कट ऑफ जा सकता है या फिर जो डाटा है आप उसके देख के अकॉर्डिंग क्या है अंदाज़ा लगा सकते हैं। सो, सबसे पहले क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपका सपोर्ट एंड लाइक जो मेरे को पता चलेंगे उसके बाद मैं अगला जो कट ऑफ प्रेडिक्शन करने जा रहा हूँ वो ssc je का ही है। ssc je का यहाँ पे कट ऑफ प्रेडिक्शन किया जाएगा नेक्स्ट। सो मतलब तैयार रहें, कब तक किया जाएगा इसी चैनल पे क्या आपको बता दिया जाएगा। अब देखिए क्या क्या चीज़ें मैंने कलेक्ट की हैं। यहाँ पे आपको चार पीडीएफ मिलेंगी। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि डिटेल वीडियो बनाते हैं। सो यहाँ पर वैकेंसी की बात कर लेते हैं। सभी को पता है कि वैकेंसी कितनी थी, यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं। जो यूआर की थी वो दस सीटें थी, ईडब्ल्यूएस की दो और ओबीसी की पाँच और एसटी की चार। ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग क्या है टोटल सीट अगर बात की जाए, यहाँ पर ट्वेंटी वन टोटल सीटें थी। इसी के अकॉर्डिंग क्या है कट ऑफ हमने निकाला है। तो अब बात करता हूँ, देखिए यहाँ पर क्या है, ये जो है डाटा, ये टोटल डाटा है UPPCL का, जो कि RankiQ के थ्रू क्या है लिया गया है, जो कि हंड्रेड परसेंट क्या है एक्यूरेट डाटा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये डाटा क्या है हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक डाटा है, नो चेंज इसमें। जितने भी मार्क्स हैं बच्चों के वो बिल्कुल रियल मार्क्स हैं। सो मैक्सिमम मार्क्स की बात अगर की जाए, based on raw score and based on normalization score, both are different here. So consider करते हैं, आपको दिखाता हूँ ब्रांच के यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग का ओनली मैंने डाटा लिया हुआ है ये टोटल। देखिए इसमें अभी कुछ चीज़ें क्या है रह गई थी, बट वीडियो डिलेड हो गया था काफ़ी ज़्यादा। मैं इसमें क्या है एक चीज़ और प्रोवाइड कराऊंगा, इसमें क्या है एसडी आपको दूंगा, स्टैंडर्ड डाइवर्जन। वैसे ऑलरेडी क्या है हमने नॉर्मलाइजेशन स्कोर यहाँ पे निकाल के दिया है आप लोगों को, निकालने की ज़रूरत नहीं है। एंड जो मिसिंग है वो ये है कि यहाँ पर सीरियल नंबर अभी लिखे हुए नहीं है, बट उसकी कोई ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है क्योंकि इतनी ज़्यादा नंबर ऑफ सीट थी नहीं यहाँ पे, ओनली ट्वेंटी वन थी, तो वो मेंशन नहीं किया है। बट ssc je का जब मैं निकालूंगा तो ये सब चीज़ें क्या है मेंशन करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या है मैंने नॉर्मलाइजेशन स्कोर के अकॉर्डिंग बताया। जैसे कि आपको बता दूं दो शिफ्ट में पेपर हुआ था ट्वेंटी वन को, एक हुआ था मॉर्निंग शिफ्ट में ट्वेंटी वन में नाइन पी एम को, नाइन ए एम में जो हुआ था, एंड एक हुआ था टू थर्टी पी एम को। ठीक है, तो जो ये वाला एग्ज़ाम था ये इजी था, ठीक, और ये वाला एग्ज़ाम जो था सेकंड शिफ्ट वाला क्या था ये थोड़ा हार्ड था। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ कि, और ऐसा हमको देखने के लिए भी मिला, तो नॉर्मलाइजेशन का जो फ़ायदा होगा वो यहाँ पे क्लियर है कि नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा जो होगा वो टू थर्टी P M to five thirty P M वाले बच्चों को होगा। ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। एंड यहाँ पे मेंशन भी है कि आप देख सकते हैं 139.5 थे, यहाँ से स्कोर 155 पॉइंट समथिंग पहुँच गया है। बट अगर उसी के आसपास बात की जाए सेम नाइन ए एम वाले बच्चों की, सो मार्क्स में क्या है, कोई चेंज हुआ ही नहीं है। ये नॉर्मलाइजेशन का फंडा भी है, नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला आप जब एप्लीकेबल करेंगे, मैं आपको दिखा दूंगा। उसमें मैंने इस वीडियो में क्या है आपको दिखाऊंगा पूरा प्रॉपरली कि जो यहाँ पर क्या है कि कुछ चेंज होगा ही नहीं, मतलब कि जो मॉर्निंग वाली शिफ्ट है उसमें कोई चेंज नहीं होगी। नॉर्मलाइजेशन जो डिपेंड करता है वो आपके रॉ स्कोर मार्क्स पर डिपेंड करता है, ना कि एक्यूरेसी पर। ये भी चीज़ बिल्कुल क्लियर है। सो, अब देखिए मैं अब यहाँ पे सारा डाटा दिखा देता हूँ। तो ये क्या है, कुछ ऊपर के ही लगभग 20-21 बच्चों का डाटा देख लेते हैं। सो, उसी से क्लियर हो जाएगा कि कट ऑफ कितना जाने वाला है। नॉर्मलाइजेशन की यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, सो यहाँ पे देखें कि 160, एक सौ उनसठ, एक सौ अट्ठावन, अट्ठावन और इसके बाद यहाँ पर 20-21 बच्चों को पार करने के बाद यहाँ पे ही हमारा ये एंट्री ख़त्म हो जाती है। तो कट ऑफ जो लगभग रहने वाला है वो मेरे अकॉर्डिंग ये यहाँ पे एंड तो नियर अबाउट मान सकते हैं कि 150 जो है 150 नियर अबाउट क्या है लगभग कट ऑफ रहेगा, मिनिमम कट ऑफ है जो कि जाने वाला है। मतलब कि ये मैं बात कर रहा हूँ एस सी एंड एस टी, ठीक। ये चीज़ यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि जो कट ऑफ है लगभग अगर नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग चलते हैं सो कट ऑफ ये जाएगा। अब यहाँ पे greater than and less than बात कर लेते हैं कि कितने बच्चों के ये जो मार्क्स हैं ये बेस्ड ऑन नॉर्मलाइजेशन है, ठीक है। किस पे है, नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग ये बेस्ड है मार्क्स। तो 130 से ज़्यादा कितने बच्चों के मार्क्स आते हैं, 100, यहाँ पे आप देख सकते हैं 130 से ज़्यादा लगभग एक सौ चौरासी बच्चों के मार्क्स बनते हैं। और 135 से ज़्यादा लगभग जो मार्क्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं 131 बच्चों के, 140 से ऊपर बनते हैं 87 एंड ग्रेटर देन 145 बनते हैं 56, ग्रेटर देन 150 बनते हैं 29 एंड ग्रेटर देन 155 9 स्टूडेंट्स एंड ग्रेटर देन 161, ठीक है। एक बच्चा ऐसा है जिसके नॉर्मलाइजेशन के बाद कितना है 160 से ज़्यादा स्कोर जा रहा है, जो कि हमें यहाँ पे नज़र आ भी रहा है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमें नज़र आ रहा था कि 160 से ज़्यादा स्कोर पहुँच रहा है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। वही एंट्री क्या है मैंने यहाँ पे लिखी है, इसीलिए मैंने सीरियल नंबर मेंशन नहीं किए थे, ऑलरेडी यहाँ पर क्लियर है। सो आप समझ सकते हैं कि 29 बच्चों से ज़्यादा अगर वेटिंग की बात की जाए तो देख सकते हैं 150 से ज़्यादा क्या है 29 बच्चे अभी भी हैं क्या है हमारे पहुँच रहे हैं 150 से ज़्यादा। सो मैंने वही बोला है कि 150 क्या है मिनिमम कट ऑफ हमारी रहने वाली है। बच्चों ये चीज़ क्लियर हो गई है। देखिए नीचे तक एंट्री आपको दिखा देता हूँ आपके सेटिस्फेक्शन के लिए, जो बच्चे वेट कर रहे हैं नीचे तक एंट्री दिखा देता हूँ।
थोड़ा जूम करके देख लेते हैं, जिसके स्क्रीनशॉट कैप्चर करना है, जो भी चीज़ें करना है आपसे कर सकता है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। यदि कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी, कोई भी स्क्रीनशॉट में कुछ भी चीज़ें दूंगा सो वहीं पे दूंगा। नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं कि आपके मार्क्स इतने हैं और क्या होप है, कुछ है नहीं है। वैसे तो मैंने क्लियर कर ही दिया, बट आप अपनी क्वेरीज ये सब चीज़ें कि वेटिंग का क्या होगा, नीचे टेलीग्राम में जाकर हमसे जुड़ भी सकते हैं वहाँ पर, और कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आपकी ज़रूर हेल्प की जाएगी। ssc JE का एनालिसिस जल्दी आएगा, जो भी बच्चे वेट कर रहे हैं ssc JE का एनालिसिस जल्दी आएगा, और इसी तरह का डिटेल एनालिसिस आपको एसएससी के लिए भी देखने के लिए मिलेगा। मेरे को बहुत सारी चीज़ों की एसएससी के इस बार ज़रूरत पड़ेगी कि एनालिसिस करने। लास्ट टाइम बच्चों ने बहुत हेल्प की थी, सो इस टाइम भी आपके बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत रहेगी। सो चैनल को क्या है सब्सक्राइब तो आप ज़रूर कर ही लें, क्योंकि मेरे को अगर सपोर्ट नहीं मिलेगा तो मैं क्लियर बोल देता हूँ कि मैं कुछ भी करने वाला नहीं हूँ। ये इसके लिए मैं बिल्कुल खरा आदमी हूँ कि अगर मेरे को सपोर्ट नहीं मिलेगा मैं वीडियो बनाने वाला नहीं हूँ, ये बात बिल्कुल पक्की है। ठीक, अब देखिए ये मैंने रॉ पे बता दिया है एंड नॉर्मलाइजेशन पे बता दिया था, अब मैं रॉ पे बताता हूँ। सो रॉ स्कोर पे क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है रॉ स्कोर मार्क्स, मतलब कि आपका जितना मार्क्स था उसमें नॉर्मलाइजेशन हम ऐड नहीं करते हैं, उसके बाद क्या फ़र्क पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो 9 बजे वाला था, मतलब कि नाइन ए एम वाली जो शिफ्ट थी, ठीक है, नाइन ए एम वाली जो शिफ्ट थी वो क्या थी, इजी थी। सो अगर आपके उसमें मार्क्स 160 भी आए हैं या 155 भी हैं, ठीक, क्लियर, देन आपके 155 मार्क्स हैं, सो वो 155 ही रहने वाले हैं अकॉर्डिंग टू नॉर्मलाइजेशन फार्मूला। और वो चीज़ यहाँ पे देख भी लेते हैं हम। देखो ये 21 तारीख का पेपर है एंड नाइन ए एम वाला पेपर है। यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में इसके बच्चे के मार्क्स कितने हैं, 156.75। सो ये कितने हैं, 156.75, कोई चेंज नहीं होगा। ये बिल्कुल फंडा क्लियर है। अगर किसी को पर्सनली भी निकलवाना है, नीचे कमेंट सेक्शन में बोले कि सर मेरे इतने मार्क्स हैं, मैं उसको क्या है पर्सनली निकाल के दे दूंगा कि तुम्हारा इतना है या नहीं है, मतलब कि क्रॉस वेरीफाइड हो जाएगा। नीचे कमेंट में आप बता दें या फिर नीचे टेलीग्राम में वहाँ पर बोल दें। सो मैं एक आध बच्चे की हेल्प कर सकता हूँ, ज़्यादा की तो मैं नहीं बोल पाऊँगा, पर एक आध की तो मैं हेल्प कर ही सकता हूँ। अब यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग ना चल के रॉ स्कोर के अकॉर्डिंग देखते हैं, मतलब कि ये चीज़ क्या है, मैंने कांस्टेंट कर दिया है, ये चीज़ मैंने कांस्टेंट कर दिया है, इसमें इसको मत देखना है, खाली आपको ये देखना है, मैंने इसके अकॉर्डिंग बताया अब रॉ के अकॉर्डिंग। सो रॉ के अकॉर्डिंग क्या है देख लेते हैं, 21 बच्चे क्लियर। तो 21 बच्चे यहाँ से आप देखते हैं कि रॉ के अकॉर्डिंग अगर चलते हैं तो 145 पहुँचता है, ठीक, कितना 145, क्लियर, मतलब कि यहाँ पर भी 22 सीटें हो जाती हैं, मतलब कि एक तो सीट ज़्यादा। इसका मतलब अगर रॉ के अकॉर्डिंग भी बात किया जाए तो कट ऑफ कितनी 145 तो minimum to minimum based on raw कितनी हो गई? 145। क्लियर। ये एन एस सी का बोला है, ये चीज़ भी आप समझ लें कि जो minimum to minimum cut off है वो 145 है, मतलब इससे अबव ही रहना है हर हाल में, ये चीज़ आप समझ लें। और उसका मैंने बोला है 150, अगर नॉर्मलाइजेशन पर जाते हैं तो इसका मतलब इससे ज़्यादा ही समझें, तो 5 नंबर का प्लस माइनस फाइव का मैं वेरिएशन यहाँ पे लेके चलता हूँ, बट I am sure कि कट ऑफ जो है वो 150 के आसपास या उससे ज़्यादा पहुँचेगा, आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये नॉर्मलाइजेशन का मैंने आपको दिखा दिया based on raw score marks, based on normalisation marks. यहाँ पे आपको मैं कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी बता देता हूँ कि जो बच्चे अब यहाँ पे वेट कर रहे होंगे कि सर आपने इतनी मेहनत की है तो आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग बता दें, मैं बता देता हूँ कि अगर आप नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग जाएंगे सो आप वहाँ पे 10 सीट हैं, तो ये जो पीछे डाटा है आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं कि वहाँ पर ओनली जो क्वालिफाइड कर रहे हैं जनरल, ठीक है, ओनली जनरल जो क्वालिफाइड कर रहे हैं वो 4 बच्चे थे बस। पीछे आप देख सकते हैं जाके कि जो क्वालिफाइड कर रहे थे वो ओनली चार, चार बच्चे थे जो क्वालिफाइड कर रहे थे। बाकी में ओबीसी आ रहे थे जिनका कि क्या है दूसरी शिफ्ट में पेपर था, वो ओबीसी कैंडिडेट्स थे। सो एक बार मैं नीचे स्क्रॉल करता जाऊंगा, आप इसको भी क्या है स्क्रीनशॉट जो लेना चाहते हैं ले सकते हैं, ठीक है। वीडियो को देखिए लाइक जरूर करें, एटलीस्ट आपका सिलेक्शन हो रहा है नहीं हो रहा है वो बातें अलग हैं, बट मेरे लिए मेहनत पूरी बराबर लगती है कि ये सब चीज़ें एनालिसिस करने में, ये सब चीज़ें सोचने में मेहनत पूरी लगती है। वीडियो डिले थोड़ी होता है, लेकिन उसका रीज़न आपको पता ही है कि इतना मेहनत करने के बाद ये सब चीज़ें चलती हैं, क्योंकि बात एक्यूरेसी पे यहाँ पर जो भी चीज़ें की जाती है, पेपर सॉल्व करवाना, अभी इसकी लास्ट डेट भी निकली थी ऑब्जेक्शन की, मैं सोच रहा था कि तब तक हो जाए बट नहीं हो पाया, पर कोई दिक्कत नहीं है कि बच्चों ने ऑब्जेक्शन किया था, मैंने टेलीग्राम से खूब सपोर्ट किया था एंड UPPCL के ग्रुप में भी जो एडमिन है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया था, उनको भी thank you बोलता हूँ मैं। नीचे आप उनका भी ग्रुप का लिंक मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं अगर UPPCL candidates हैं आप, सो वहाँ पर भी आप जुड़ जाएँ, ठीक। देखिए यहाँ पे ये क्या है टोटल, ये यहाँ पे टोटल यहाँ पर आ गया लास्ट। इसके बाद मैं बात करता हूँ अब थर्ड पीडीएफ जो मैंने बनाई है, यहाँ पे इसमें मेंशन है, थर्ड पीडीएफ में मैंने क्या मेंशन किया, कैटेगरी रैंक, ठीक है, बेस्ड ऑन रॉ मार्क्स, ठीक है, ये चीज़ अलग है, ये रॉ मार्क्स पे मैंने कैटेगरी निकाली है, मतलब कि आपकी ऑल इंडिया रैंक कितनी आती है वो चीज़ मैंने यहाँ पे दिखाई है। सो, देखते हैं कैसे। देखिए यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज रैंक यहाँ पे इधर नज़र आ रहा होगा ये चीज़, तो ये कैटेगरी रैंक है, नीचे ए टू जेड यहाँ पे आपको कैटेगरी रैंक नजर आ जाएगी। सपोज ये ओपन कैटेगरी का बच्चा है रॉ मार्क्स के अकॉर्डिंग, सो इसकी रैंक कितना है यहाँ पर रॉ मार्क्स पे ऑल इंडिया रैंक 1 है ये, एंड ओपन कैटेगरी का बच्चा है 155 मार्क्स हैं, रॉ मार्क्स पे ऑल इंडिया रैंक 2, एंड इसके बाद ओबीसी कैंडिडेट्स जो आता है एक पर ये ऑल इंडिया रैंक कितना है 1, एंड इसके बाद यूआर का जो बच्चा है आप देख सकते हैं 155 के बाद एक आया तो ये कितने ऑल इंडिया रैंक 3, एंड ऐसे ही नीचे चलते चले जाएंगे तो ओपन का ये बच्चा है एक तो ऑल इंडिया रैंक चार, ऐसे ही ई डब्ल्यू एस पे ऑल इंडिया रैंक वन होगा वन फिफ्टी वन पे, एंड ओबीसी का जो होगा यहाँ से फर्स्ट के बाद टू, तो यहाँ पे हमको क्या है टू मेंशन हो रहा है। तो ये क्या है, इनकी कैटेगरी रैंक है, आप देख सकते हैं। ज़्यादा बच्चों के हमें देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी रॉ मार्क्स पर, और मैं श्योर हूँ कि रॉ मार्क्स पे बात करते हैं तो सेम रहेगा, लेकिन नॉर्मलाइजेशन पे क्या है इसमें कुछ वेरिएशन हो सकता है, बट रॉ मार्क्स पे क्या है आप देख सकते हैं, इसको मान सकते हैं कि ये क्या है आपके अगर एक सौ छप्पन नंबर थे तो आपके ऑल इंडिया रैंक वन थी, इसी का स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। मैं इसको थोड़ा आराम से दिखाऊंगा ताकि सभी बच्चों को पता लग जाए कि सर मेरा इतना मार्क्स था, कि कम से कम उनको पता लगे कि इनका रैंक आई क्यू के अकॉर्डिंग ऑल इंडिया रैंक कितना आ रहा है, कैटेगरी रैंक कितना आ रहा है और सीरियल वाइज रैंक कितना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बाईस तेईस जिनके जितने मार्क्स एक सौ चौंतीस पे चौदह है अगर किसी का ई डब्ल्यू एस है तो, और ओपन में अगर किसी के एक सौ चौंतीस हैं तो ट्वेंटी नाइन है। लेकिन ये बेस्ड ऑन रॉ स्कोर है बच्चों, याद रखना, और बेस्ड ऑन नॉर्मलाइजेशन भी मैंने बनाया है, कोई परेशानी होने वाली बात नहीं है। बेस्ड ऑन नॉर्मलाइजेशन भी मैंने बनाकर दिया है, आपके लिए पूरी पूरी मेहनत की है, जितनी मेहनत मैं कर सकता हूँ, बट थोड़ा सा मेरे को क्या है सपोर्ट नज़र आना चाहिए। जब ये वीडियो मैं पोस्ट करूँ उसके बाद देखूँ कि हाँ कुछ वैल्यूएबल कमेंट्स, कुछ आपके डाउट्स नीचे हों एंड थोड़ा लाइक देखने के लिए, थोड़े सब्सक्राइबर मेरे को देखने के लिए मिले, क्योंकि लास्ट टाइम मैं लगभग बारह हज़ार सब्सक्राइबर खो चुका हूँ एक पब्लिकेशन की वजह से, जिन्होंने कि फेक कॉपीराइट मेरे चैनल पे दिया, जो कि बच्चों से जलते हैं बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ पे देखते हैं, वो सब पर्सनल इशू चलते रहेंगे, बट मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि पब्लिकेशन ने बहुत गलत किया जिन्होंने फेक कॉपीराइट दिया, ये बात बोलते हुए बिल्कुल शर्माता नहीं हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ओबीसी का यहाँ पे 199 एंड इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके ये कुछ इस तरह से रैंक नीचे दो सौ पंद्रह, दो सौ बीस, ठीक, दो सौ तेईस नीचे आप चल के देख सकते हैं, और ये यहाँ पे कंटिन्यू रैंक यहाँ पे आ जाए दो सौ चौंतीस, ये किसका है ओबीसी कैंडिडेट्स। सो ओबीसी का ssc je में भी काफ़ी ज़्यादा डाटा है, लगभग फिफ्टी परसेंट कैंडिडेट ओबीसी के हैं जो हमको देखने के लिए मिल रहे हैं। अभी तक ssc je की बात किया जाए तो नियर अबाउट पाँच सौ बच्चों का डाटा लगभग आ चुका है, ऑलमोस्ट पाँच सौ तो नहीं हुआ है, साढ़े चार सौ के आसपास है, लेकिन पाँच सौ हो जाएगा बहुत जल्दी। देखिए टोटल डाटा हो चुका है यहाँ पे ख़त्म। सो सभी बच्चों ने क्या स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। तो ये बात किया मैंने based on raw score and based on normalization, मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग अगर बात की जाए सो यहाँ पे एक सौ साठ एंड ये ओबीसी कैंडिडेट का बच्चा है, वही सेम फंडा वही है कि ओबीसी का है एक सौ साठ नंबर है, यहाँ पे इसके all India rank one, then OBC का वन फिफ्टी नाइन है, then all India rank two, then EWS का एक बच्चा है जिसके वन फिफ्टी एट है, वो ऑल इंडिया रैंक वन है। सो आप इससे क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सीट के अकॉर्डिंग जनरल की दस सीट हैं तो कोई बच्चा, ये दो बच्चे क्या है जनरल की, इन्होंने एक सीट कम, दो सीटें यहाँ पे कम कर दी हैं, then E W S की दो सीटें थी तो मतलब तीन जनरल की सीटें कम हो चुकी हैं। इसके बाद एक यू आर का बच्चा आता है तो मतलब कि तीन सीटें यहाँ से क्या है कम हो चुकी हैं। सो ये थोड़ा रिजर्वेशन का है, मतलब कि रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग अगर क्रॉस करता है सो उसके अकॉर्डिंग क्या सीटें कम हो जाती हैं। तो खैर वो चीज़ तो अलग है। यहाँ पे आप देखते हैं कि नीचे के बाद या मतलब 21 ख़त्म होने के बाद जो कट ऑफ लगभग पहुँचता है वो मैंने आपको बोला ही था कि 151 के आसपास लगभग पहुँचेगा और हमको वही देखने के लिए मिलेगा नियर अबाउट 151, 152, ठीक है, इतना ही लगभग हमको कट ऑफ देखने को मिलेगा। मिनिमम मैंने बोल दिया वर्बली कि इतना रहेगा। सो आप देख सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मार्क्स मैंने सबके विजिबल कराए हैं, सिर्फ नाम और रोल नंबर आपका यहाँ पे मेंशन नहीं है। रैंक आई क्यू का भी उसको अपने पास रखता नहीं है, प्राइवेसी का पूरा आपका ध्यान रखा जाता है। एंड पीडीएफ भी हम शेयर नहीं करेंगे, जैसे कि एज ऑलवेज आपको पता ही है। सो नीचे टोटल आपको सिक्स सेवन एट यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी के क्या है नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग रैंक। देखिए मैं मानता हूँ कि कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि पहली शिफ्ट जो थी उसका पेपर कैसा था। अगर आपको कोई पेपर चाहिए वो भी मैं आपको दे दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप पेपर क्या है डाउनलोड कर सकते हैं। तो बच्चों बस इतना ही था इस वीडियो में। नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला दिखा देता हूँ जो यूज़ किया है, एंड किसी को अगर पर्सनली चाहिए सो मैं आप कर, कर भी दूंगा। ये नॉर्मलाइजेशन का हमने फॉर्मूला यूज़ किया था एंटायर वीडियो में, जो भी हमने बताया ये नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है जिसके थ्रू क्या है ये वीडियो मैंने बताया। किसी भी अगर बच्चे को पूछना हो कि किस तरह से किया है नीचे कमेंट कर सकता है, एक आध बच्चे का मैं बता दूंगा, सभी का तो नहीं बता सकता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बाय।